करते हैं stringing चार्ट के ऊपर, बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। stringing चार्ट क्या होता है? ये बड़ा ही यूजफुल चार्ट होता है। इसका इस्तेमाल करके हम लोग क्या करते हैं, sag और tension निकालते हैं किसी भी टेम्परेचर और लोडिंग कंडीशन में। इसको कुछ इस तरीके से ड्रॉ करा जाता है, यानी कि अगर हमें मान के चलते हैं हमें sag निकालना है, एक पर्टिकुलर sag और tension निकालनी है किसी भी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे और लोडिंग कंडीशन पे, तो हम इस चार्ट का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूँ कि मुझे एक सर्टेन लोडिंग हमने अगर कर रखी है किसी transmission line पे, तो उसका sag कितना होना चाहिए पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, 40 डिग्री एग्जाम्पल के तौर पे इसे ले लेते हैं 40 डिग्री पे। तो यहाँ से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे ये जो देगा this is your sag बता देगा कि sag मीटर में, तो ये बता देगा इतने मीटर का sag होना चाहिए। ये क्या बताएगा, फॉर एग्जाम्पल ये दे रखा है 2 मीटर, तो 2 मीटर का हमें sag डालना पड़ेगा। And this is your tension in KG, और ये बता देगा कि tension कितनी होनी चाहिए उस वायर के अंदर कितनी रहेगी इस, इस पर्टिकुलर सिनारियो में। ऐसे अगर मान के चलते हैं कोई कहता है कि T one S one T one हो गया, ठीक है, अगर मान लें इस तरीके से हम किसी भी टेम्परेचर पे निकाल सकते हैं, मान के चलते हैं हम यहाँ पे भी निकाल सकते हैं कि 80 डिग्री पे कितना sag रहना चाहिए और कितना tension रहनी चाहिए, ठीक है, क्लियर है। एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग जो मैंने आपको पीछे बताई थी कि देखो sag जो होगा वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा हमेशा tension के, यानी कि जितना ज़्यादा sag देते जाओगे, जैसे ये कम sag दिया तो tension ज़्यादा होगी, sag और बढ़ा दोगे तो tension क्या होगी, रिलीज हो जाएगी। तो जितना ज़्यादा sag दोगे उतना ज़्यादा कम tension मिलेगी तुम्हें। तो देखो यहाँ पे ये चीज़ बता रखी है, देखो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग sag बढ़ रहा है और tension क्या हो रही है, डाउनफॉल हो रही है। तो ये चीज़ें आपकी बड़ी इंपॉर्टेंट याद रखनी है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। So T one is the temperature, S one is the sag and T one is the tension at particular temperature. तो ये जो चार्ट होता है this is basically the stringing chart. Stringing chart जो होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं अंडर ऑल एनवायरमेंटल कंडीशन, यानी कि इसके अंदर हमने सब इंक्लूड करा, हवा भी चल रही है, आंधी भी चल रही है, बारिश भी हो रही है, ठीक है, और आइस भी, ice loading भी हो रखी कंडक्टर पे। तो stringing चार्ट जो होते हैं रफ एंड टफ चार्ट बनाए जाते हैं और इसकी मदद से हम लोग ईजिली निकाल लेते हैं कि किस पर्टिकुलर लोडिंग पे कितना sag और tension हमें रखनी चाहिए, ठीक है। तो ये है beauty of stringing chart. Now अगर मैं तुम्हें क्वेश्चन।